साथियों आज मैं बस्तर के 36 गड़ के युवा साथियों को भी एक बात पताना चाहता हूँ जो पहली बार अपना वोट डालने जा रहे हैं वो नवजवान मेरी बात सुनिये आपको 2014 से पहले की गटनाओं के बारे में जानना जरूरी है 2014 से पहले दिल्ली में जो सरकार थी ना अकबारों में बड़े बड़े गोटाले चाहे रहते थे लाखों करोडों के गोटाले यही खबरे होती थी और पूरी दुनिया में हमारे देश का नाम पूरी तरह बदनाम करके रखा था 2014 में देश ने कॉंग्रेस की सरकार को उखाड फैंका और पूर्ण बहुमत की भाज़पा सरकार दिल्ली में बनाई आज गोटालों के बजाए दुनिया में भारत के गवर्ण के चर्चा होती है भारत के सामर्थ की चर्चा होती है आप मुझे बताईए आज दुनिया में हिंदुस्तान का डंका बज रहा है कि ने बज रहा है ऐते नई पूरी ताकत से बताई हिंदुस्तान का डंका बज र कि यूरोप में हिंदुस्तान का डंका बज़ रहा है जपान में हिंदुस्तान का डंका बज़ रहा है सिंग्यापूर में हिंदुस्तान का डंका बज़ रहा है आपको गवर होता है नहीं होता है आपका माथा उंचा होता है नहीं होता है इसलिए मेरा युवा साथियो आपको एक बाद जरूर ध्यान रखनी है आज देश के बहुत कम राज्यों में कॉंग्रेस की सरकारे बच्ची हैं और एक बार जाती है ना 25-25 साल तक वापिस नहीं आती है और इसलिए जब इनके पास सरकारे ही कम है तो लूट का माल कुछी जगह से लूटना पड़ता है इसलिए जहां भी इनके सरकार बनती हैं वो जम करके लूटते हैं पूरे हिंदुस्तान में उन्होंने राज्यस्तान चतिशगड ऐसे राज्य को लूट का सबसे बड़ा खजाना बना दिया चतिशगड के ही लोग मुझे बताते हैं कि कॉंग्रेस के हर छोटे बड़े हर नेता ने पंदरा साल जो तक सरकार नहीं दिना वो जो खाद पड़ गई दिना वो भी जमा करने में लग गए पांच सालों में यानि पंदरा साल तक इनको चतिशगड को लूटे का मोका नहीं दिया अब वो सारी कसर भी अभी निकालना शुरू कर दिये है अरे इन्होंने तो गोमता के नाम पर भी प्रस्टाचार किया है जिन्होंने गोबर तक को नहीं छोड़ा उन्होंने क्या क्या नहीं किया इनके ब्रस्टाचार के सबसे बड़े भुक्त भोगी मेरे नवजवान है, मेरे बस्तर के लोग है कॉंग्रेस ने युवाँ को नोकरी का वादा दिया था लेकिन नवजवानों की नोकरी में ही गोटाला कर दिया कॉंग्रेस के नेताओं ने PCS भर्तियों में अपने बच्चों अपने रिष्टेदारों को सेट कर दिया क्या अग नहीं किया, चारों तरब लूट बचाई यह नहीं बचाई इनकी पार्टी तो राजनिती में भी अपने ही बच्चों को सेट करती है और नोकरियों में भी यही करती है, 36 गड़ के लाखों परिवारों, आदिवासी, पिछडे परिवारे के बच्चों से कॉंग्रेस ने नोकरियां छिन ली है, आपका अधिकार छिन लिया है नोकरियों तो दी नहीं, जो पहले से सरकारी नोकरी में है, उनको भी कॉंग्रेस ने, लोगों ने लूटा है, परिशान किया है ट्रांसपर पोस्टिंग को लेकर यहां सरयाम प्रस्टाचार हो रहा है, बोली बोली जाती है, ऐसे ही उगाई की जा रही है इसलिए चत्तिजगड कह रहा है, अउने सही वो, बदल के रही वो अउने सही वो, अउने सही वो, यह अपने सही वो चाथियो, आप आश्वस्त रहिए, आप कॉंग्रेस की सरकार बदलिए, भाजपा इस पूरे लूट तंत्र को बदल देगी यह कॉंग्रेस ने लोग तंत्र को लूट तंत्र बनाया है और प्रजात तंत्र को परिवार तंत्र बना दिया है भाजपा सरकार बनते ही, PCS गोटाले की जाच होगी गुनेगार भी कितना ही ताकतवर हो, मोदी उसको जेल में डाल करके ही रहेगा हर नवजवान, हर सरकारी कर्मचारी को पुरा न्याय मिलेगा कि अवज़ाएब बनाय में